कुछ और example देखते हैं if else के इस condition पर एक तो हमने देखा है कि if वाला एक था, if else वाला था, एक क्या होता है कि हमें condition बार बार हमें check करनी है, मतलब अगर देखते हैं कि कोई एक ही number है, तो उसको हमें 3-4 condition के लिए हमें check करनी है, तो वहाँ पर हम क्या करते है, if, if, if use करते हैं, एकदम simple है, अब यहाँ पर if condition, अगर condition true है, तो यह statements, यह number of statements, यहाँ पर एक ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पर जो भी statements है इसका अंदर, तो वो इस condition का true होने पर कौन-कौन से statement execute होने है, तो वो इस block के अंदर आएगा, compound blocks भी इसको बोलते हैं, अब क्या है कि execute हो जाएंगी, अब क्या है कि एक तो यह example हो गया, दूसरे एक example क्या हो सकता है, कि यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली कि अगर यह condition true होती है, तो भी यह check होगा, यानि कि यह जितने lines of condition है तिनो, यह क्या है कि always checked, यहाँ पर क्यों क्योंकि यहाँ पर if है, यानि कि यह condition true हो या false हो, इससे कोई फर्क नहीं परता है, इस dependent है ही नहीं, यानि कि अगर यह check हो गई, तो यह भी check हो नहीं है, यह भी check हो नहीं है, यह इसमें साड़ा execute होगा, अब क्या है, थोड़ा सा different, if, अगर यह condition true होती है, तो यह statement execute होगा, else if, यहाँ पर यह ध्यान देने वाल होगा है, कि यहाँ पर क्या, if condition is true, यह statement execute हो, अगर यह condition fail होती है, तो ही यहाँ पर आए, else if, यह condition होगा, check होगा, पहले क्या था, कि यह condition check हो, फेल होगी, else अगर हमने लिख दिया, और अगर यह condition fail होगी, तो direct execute हो नहीं है, लेकिन अब क्या है, कि यह condition हमने यहाँ पर check मतलब यह true नहीं वह false हुआ तो यह यहाँ प्याख दुबारा से condition चेक होगा condition 2 अब अगर यह condition true हो गया तो यह lines of execute हो जाएंगे और अगर यह भी condition fail हो गया यह भी fail हो गया तो यह last block है यह execute हो गया तो इसमें क्या होगा कि कोई एक ही statement मतलब block जो है execute होगा या तो यह या तो यह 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 होगा मतलब इसमें सारे जो statements है कभी भी execute नहीं होगे लेकिन इसमें सारे execute होगे तो depends करता है कि किस तरह का program है और हमाई requirement के उस हिसाब से हम condition use करेंगे